एक बार की बात है, एक छोटा सा गांव था जहां सभी लोग खुश थे। गांव में एक बुधिया रहती थी जिसका नाम पार्वती था। पार्वती गांव के सब बच्चों से प्यार करती थी और उन्हें कहानियां सुनाया करती थी। एक दिन गांव में एक अनोखा पेड़ उगा जो हर रात चमकता था। लोग सोचते थे कि यह पेड़ किसी भगवान का आशीर्वाद है। पार्वती ने सोचा कि इस पेड़ के पास कुछ राज छुपा होगा। उसने हिम्मत जुटाई और रात को चुपके से उस पेड़ के पास गई। वहां पहुंचकर उसने देखा कि पेड़ के नीचे छुपा एक छोटा सा संदूक है। उस संदूक में एक प्रतीक था जो सबके लिए खुशी लाता था। पार्वती ने समझा कि यह प्रतीक सच में भगवान का आशीर्वाद है। उसने गांव वालों को बता दिया और सबने मिलकर उस प्रतीक को मंदिर में स्थापित किया। इस प्रतीक ने गांव में खुशी और समृद्धि लाई और पार्वती को सबका सम्मान मिला।